नमस्कार प्रडाम, मैं अतुल सिंग, अभी हाल ही में मेरी तीन फिल्मों का मुहरत हुआ है और यहीं बनारा सोन भदर में और बहुत ही जल्द ये तीनों फिल्मों की सुटिंग बैक टू बैक स्टाट की जाएगी अभी तो फिल्म में एक फिल्म का नाम कन्फर्म हुआ है जिसका नाम है तिलकहरू और हमारी दो फिल्में और है जो कि अभी प्रोडक्शन नंबर फोर और फाइब के नाम से है लेकिन बहुत जल्दी उसका नाम भी डिकलियर हो जाएगा दोनों फिल्मों में अगर मैं करेक्टर की बात करूँ तो एजे हीरो बहुत अच्छा पॉजिटिव करेक्टर है मेरा फिल्म के डिरेक्टर की बात किया तो बहुत अच्छे बहुत मज़ेवे खिलाडी है और डिरेक्टर है हमारे राम जी पतिल सर है और प्रोडूस बाई अरून दूबे हैं और उनका प्रोडक्शन रीगल फिल्म्स अभी तो ये तीन फिल्मे है मेरी और अपकमिंग फिल्म जो है वो सिंदूर की सोगंद है जो की साल उमीद करते हैं कि रिलीज होगी और इसके बाद भी काफी तैयारियां चल रही है और बहुत जल जो है कि अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट किये जाएंगे फिल्म के बारे में अगर कहूँ तो काफी सारी तैयारियां चल रही है और स्क्रिप्ट आ गई हमारे हाथ में और फाइट जो है गाने जो हैं काफी अच्छी तैयारियां चलिए देखा जाए तो मुझे ज्यादा तर मैं पॉजिटिव करना ज्यादा पस एक्षन स्टार बनना चाहता हूँ और फिल्म अगर देखा जा तो फिल्म में अगर एक्षन, रोमांस, ड्रामा और कॉमेडी ना हो तो फिर मजा नहीं है फूल इंटर्टेन्मेंट फिल्म होनी चीए लेकिन जहां तक मेरा मानना है तो मैं एक्षन फिल्में ज्यादा करना चाहता हूँ उसके लिए दिन बदिन तैयारियां चल रही है जिम है, वर्काउट है, एक्सरसाइज है और सुबह साम एक्सरसाइज कंटीनू चालू है ताकि खुद को फिट रखा जाए और आने वाले फ्यूचर में एक अच्छी परस्नालिटी के साथ लाँच हुआ जाए फिल्म की बात की जाए तो मुझे अगर एक इंटर्टेन्मेंट कहा जाए तो मैसेज होना चाहिए फिल्म के जरीए हमें एक जनता को एक मैसेज देना चाहिए कोई अच्छा सा प्यारा सा देश के लिए समाच के लिए आज के आज कल आने वाली जनरेशन के लिए एक वो दो बहुत एची फिल्म है और एक से बढ़कर एक परिवारी कहानी है जैसे कि अगर वेल-गैटी की बात की जाए तो ना के बराबर है और यह फिल्म जो है फुल फैमिली ड्रामा है आप पूरे फैमिली के साथ पूरे परिवार के साथ बैठके बिंदास देख सकते हैं हम योग की बात की जा तो कहते हैं कि पहले खुद प्रूफ करना होता है, महनत करना होता है, उसके बाद जाके लोग जो हैं जोड़ते हैं, सपोर्ट करते हैं और काफी बहुत सारी मुश्किलों का सामना किया हूं मैं मुंबई में और पिछले आठ या नौ साल से कंटीनु एक श्ट्रगलर के रूप में लोगों ने मुझे देखा है, और काफी मिटिंग्स होती है, फिल्मी दुनिया का अगर कहा जा तो बहुत सारी मिटिंग्स होती हैं, डेट होते हैं, टाइम होता है, लेकिन चीज़े कंफर्म नहीं होती हैं, तो देखा जा तो अभी भी मैं प्रोडूसर हैं, डारेक्टर हैं, थोड़ा सा उनको भी ध्यान देना चीए, आने वाली जो जनरेशन है, जो पिड़ी है, जो नए लोग है, जो खुद महनत करके आगे आ रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा सपोर्ट करना चीए, गीत संगीत की बात की जातो देखिए, नो ड मैसेज वाला गाना गाई है, जिससे आने वाले लोगों को आने वाली पिड़ी को एक मैसेज मिल सके, संदेश मिल सके, और एक अच्छा सा गाना करिए, मैं दर्सकों से यही काना चाहता हूं, कि उपने भाई को प्यार असिरवाद दुलार दीजिए, और सपोर्ट करिए, क मैरे जैसे जितने भी कलाकार हैं, जो काम करना चाहते हैं, जो दिन रात एक करके मेहनत करें, वो आगे जाएं, और